दोस्तों, आप लोग अपने YouTube channel पर वीडियोस रोज डालते हो, रोज मेहनत करते हो, नया नया टॉपिक फाइंड करते हो और वीडियोस अपलोड करते हो, लेकिन उतना मेहनत करने के बाद आपको मिलता क्या है? आपके वीडियोस में कभी 15 व्यूज आता है, कभी 10, कभी 25, कभी 50, कभी 100, इससे ज्यादा व्यूज नहीं आता है। आखिर इसका रहस्य क्या है? YouTube में एक बहुत ही बड़ा रहस्य है जो कि आपको कोई क्रिएटर बताता नहीं है। अब यहां पर देखिए, अगर आपको दिखाऊंगा, ये वीडियो है मेरा 22 घंटा पहले अपलोड किया हूं, तो यहां पर देखिए इस वीडियोस पर 3.7 के व्यूज आया है, जो कि 22 घंटा हो चुका है। ये वीडियोस पर मेरा ज्यादा से ज्यादा 5000 व्यूज आएगा, 5 के, उसके बाद ये व्यूज मेरा रुक जाएगा। आखिर ऐसा क्यों हुआ? और यहीं पर अगर आपको दिखा दो ना, तो यहां पर देखो मेरे चैनल का जो एवरेज व्यूज होता है, तो यहां पर देखिए कितना है। इस वीडियोस पर एक दिन पहले अपलोड किया हूं, 20,000 व्यूज है। और यहां पर देखो 27,000 व्यूज है, यहां पर देखो 52,000 व्यूज है, यहां पर देखिए 22,000, तो इस प्रकार से 35,000। और इस प्रकार से अगर मैं स्क्रॉल करते जाऊंगा ना, तो आपको 50,000, 20,000, 30,000 यहाँ पर दिखेगा। देखिए यहाँ पर कितना है, 54,000, 22,000, और इस प्रकार से यहाँ पर देखिए 20,000, 34,000। यानी कि कहने का मतलब है मेरे वीडियोस में पहले अच्छा खासा व्यूज आ रहा था, लेकिन आखिर मेरे इस वीडियोस में क्या हो गया? ये जो वीडियो आपको दिखाई दे रहा है 22 घंटा पहले जो मैंने अपलोड किया हूं, आखिर इसमें मेरा क्या ऐसा कमी हो गया, क्या ऐसा गलती हो गया इस वीडियोस में, जो कि ये वीडियो सिर्फ 4000 व्यूज आया है और वीडियो रुक गया है। आखिर क्या गलती मैंने किया हूं? और सेम प्रॉब्लम आपके साथ होता है। आप लोग क्या करते हो, डेली नया नया टॉपिक आप लोग फाइंड करते हो, टॉपिक फाइंड करने के बाद आप लोग वीडियोस बनाते हो, लेकिन उसके बाद मिलता क्या है, 10 व्यूज आता है, वीडियो रुक जाता है, 15 व्यूज आता है, वीडियो रुक जाता है। तो आज की इस वीडियोस में चलिए मैं आपको YouTube का एक ऐसा रहस्य दिखाने वाला हूं, जिसको अगर आप अच्छे से समझ गए ना, तो ऐसा आपके साथ नहीं होगा, ऐसा आपके साथ नहीं होगा। और अगर ऐसा आपके साथ होता है ना, तो एक वीडियोस में होगा ना, तो दूसरा वीडियो जब अपलोड करेंगे तो उस पर आपको ज्यादा व्यू दिखेगा। जैसे कि मेरा देखिए यहाँ पर इस पर 20,000 व्यूज है, यहाँ पर देखिए 27,000 व्यूज है। अब मेरे साथ इस वीडियोस में हो गया ना, तो मैं उस रहस्य को समझ चुका हूं, इसलिए मैं नेक्स्ट वीडियो जब अपलोड करूंगा, यानी कि मेरे इस वीडियोस को जो आप देख रहे हो, इस वीडियो से मेरा व्यूज कितना आने वाला है, 10,000, 15,000, इस प्रकार से आपको ज्यादा दिखेगा। इससे भी व्यूज हो सकता है 15,000, 20,000, 30,000, इस प्रकार से आपको व्यू देखने को मिलेगा। अब ये क्यों मैं कर पाता हूं, क्योंकि मैं उस रहस्य को समझा हूं। तो आपके साथ अगर ऐसा होता है ना कि कभी-कभी आपका अचानक व्यूज इतना कम आता है कि दिमाग खराब हो जाता है कि आखिर मैंने इतना मेहनत करके वीडियो बनाया लेकिन फिर भी मेरा व्यूज नहीं आया। तो आज की इस वीडियो में चलिए मैं आपको YouTube के एक ऐसा रहस्य सिखाने वाला हूं जिसके मदद से कभी मान लीजिए ऐसा होता है कि आपके 100 व्यू सारे वीडियोस में आ रहा था 100 करके, तो अचानक कोई वीडियोस में आपका सिर्फ 7 व्यूज आया, वीडियो रुक गया। और उसके बाद क्या होता है, अगला वीडियो डालते हैं फिर भी इसमें 10 ही व्यूज आता है, फिर अगला डालते हैं फिर 12 व्यूज आता है, इससे ज्यादा नहीं आता है, जबकि पहले 100 करके आ रहा था। अगर ऐसा आपके साथ हो रहा है ना, चलिए मैं आपको उस रहस्य के बारे में बताता हूं जो कि अगर आप समझ लेते हो अच्छे से तो कभी भी आपके साथ ऐसा होता है, जैसे कि मेरे साथ हुआ है 27,000, 20,000, 30,000 इस प्रकार से आ रहा था, लेकिन मेरे एक वीडियोस में 3.7 के व्यू जाकर रुक गया। तो आपके साथ ऐसा नहीं होगा। अगर आप ये चीज समझ लेते हो ना, तो कभी एक वीडियोस में व्यूज अगर आपका कम आता है ना, उसके बाद नेक्स्ट वीडियोस में आप अपने आप व्यूज ले आओगे। वो ट्रिक आपको सिखाने वाला हूं, वो रहस्य आपको सिखाने वाला हूं। तो अगर आप भी जानना चाहते हो कि आखिर वो रहस्य है क्या, तो चलिए करते हैं वीडियो स्टार्ट। लेकिन इससे पहले कल का यहाँ पे विनर देखो, इस भाई के चैनल में प्रमोशन कर दिया हूं। बाकी नेक्स्ट टाइम अगर आप अपने चैनल का प्रमोशन करवाना चाहते हैं तो आपको करना क्या है, अगर आप इस चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करना है और कमेंट बॉक्स में आपको कुछ भी प्यारा सा कमेंट कर देना है। नेक्स्ट टाइम अगर आप विनर आते हैं तो आपका चैनल प्रमोशन कर दूंगा। तो दोस्तों चलिए करते हैं वीडियो स्टार्ट। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, आपको उस रहस्य को समझने के लिए, YouTube का जो ये रहस्य है ना, इसको समझने के लिए आपको करना क्या होगा, आप अपने मोबाइल में जो वाई टी स्टूडियो एप्लीकेशन का यूज करते हो, सिंपल आपको उसको ओपन करना है। तो मैंने इस प्रकार से ओपन कर लिया। अब ओपन करने के बाद यहाँ पर देखिए मेरा सब्सक्राइबर दिख रहा है, व्यूज दिख रहा है। और यहाँ पर अगर आपको दिखा दूं तो यहाँ पर पहले आपको दिखाता हूं, जैसे आप एनालिटिक पर क्लिक करते हो तो आपके चैनल का, आप जो अपने चैनल पर जितने वीडियो अपलोड किए हो उसका व्यूज वगैरह, वॉच टाइम वगैरह आपको यहाँ पर दिखता है। लेकिन यहीं पर देखो मेरा ये रियल टाइम आपको व्यूज देखने को मिल रहा है और आज मैंने वीडियो अपलोड नहीं किया हूँ इसलिए कुछ यहाँ पर व्यूज कम हो चुका है, जबकि मेरा दो लाख लगभग रियल टाइम व्यूज होता है। तो ये आपको देखने को मिल जाता है। लेकिन असली रहस्य को समझने के लिए आपको करना क्या है, यहां पर देखिए आप अपने रियल टाइम व्यूज पर क्लिक कर दो और क्लिक करने के बाद यहां पर देखिए ये आपको दिख जाता है। बाकी यहां पर देखिए जो जो आपका वीडियो चल रहा है, मान लीजिए यहां पर देखिए ये जो वीडियो है, ये वीडियो काफी पुराना मेरे चैनल पर चल रहा है, काफी पुराना चल रहा है, ये भी काफी पुराना चल रहा है, ये भी काफी पुराना चल रहा है और ये सब वीडियो मेरा नया वाला वीडियो है, ठीक है। तो नया वीडियो को थोड़ा सा हम भूल जाते हैं और यहाँ पर देखिए ये जो पुराना वीडियो है, इस वीडियो को ओपन कर लेता हूं पहले मैं, ठीक है, और आपको दिखाता हूं कि आखिर वो कहां पर है। तो यहां पर देखिए पुराना वीडियो मैंने अपलोड कर लिया हूं। ये वीडियो का टाइटल क्या है, यहां पर देखिए YouTube पर वीडियो अपलोड करने का सही तरीका, यानी कि इस टॉपिक पर मैंने एक वीडियो बनाया था। अब यहां पर देखिए अपने वीडियोस का, जैसे अब यहां पर एंगेजमेंट वाला ऑप्शन पर क्लिक करते हो ना, तो क्लिक करने के बाद यहां पर थोड़ा सा नीचे देखिए आपको एक चीज यहां पर देखने को मिलता है जिसका नाम है ऑडियंस रिटेंशन। ये देखिए आपके वीडियोस पर व्यूज कम आना है ज्यादा आना है, ये आप डिसाइड करेगा ऑडियंस रिटेंशन। लेकिन सिर्फ इससे मतलब नहीं है, अगर आप ऑडियंस रिटेंशन सही ला लेते हो तो आपका वीडियो वायरल हो जाएगा, कोई मकसद नहीं बनता। यहां पर देखिए की moment for audience retention, इस चीज को आपको समझना होगा। और इस चीज में देखिए यहां पर चार चीजें होता है, इंट्रो, दूसरा टॉप मोमेंट, तीसरा स्पाइक और चौथा डीप। मैं गारंटी लेता हूं अगर इनमें से चारों चीज को अगर आप समझ गए ये चारों चीज, तो कभी भी आपके साथ ऐसा नहीं होगा। अगर आपके सारे वीडियोस में अगर 2000 व्यूज आ रहा है ना, तो आपके सारे वीडियोस पर 2000 ही आएगा, 2000 इससे ज्यादा ही होगा, ठीक है, 3000 इससे ज्यादा ही आपका व्यूज बढ़ेगा। कभी अगर आपके साथ अचानक अगर एक वीडियोस में हो जाता है, जैसे कि इस वीडियोस पर 500 व्यूज आया और वीडियो रुक गया 500 व्यूज पर, तो अगर इस चीज को अगर आप समझ लेते हो तो आपके साथ ऐसा नहीं होगा कि वो 500 से फिर 400 हो जाएगा, 600 हो जाएगा, 500 ही रहेगा। आप इस चीज को समझ लेते हो ना, तो फिर क्या होगा, अगर अचानक 2000 2000 आ रहा था, इस वीडियो से 500 व्यूज आया ना, तो आप में इतना क्षमता रहेगा, आप ये कर सकते हो कि ये 500 व्यूज को दोबारा फिर से 2000 ला सकते हो। यानी कि एक वीडियोस में आपका मिस्टेक हो सकता है, आपका अगला वीडियोस में वो मिस्टेक नहीं होगा और दूसरा वीडियोस में फिर से आपका वही 2000 व्यूज आएगा, 3000 आएगा, 2500 आएगा, वही व्यूज आएगा। और बाकी इस चीज को समझने के बाद ना आप अपने चैनल पर कई सारे वीडियोस को वायरल कर पाएंगे। अगर मैं आपको दिखा दूं तो यहां पर देखिए मेरे चैनल पर 5.1 मिलियन व्यूज कितना है, इक्यावन लाख व्यूज। क्यों मैं इसको कर पाया हूं? क्योंकि उस चीज को मैंने समझा हूं अच्छी तरह से। यहां पर देखिए मिलियन व्यूज है, उनचालीस लाख व्यूज। यहाँ पर देखिए थ्री मिलियन, 2.2 मिलियन, यहाँ पर देखिए 2.3 मिलियन, 2.5 मिलियन। ये सब वीडियोस पर जो मिलियन ऑफ व्यूज जाने का राज क्या है पता है? क्योंकि मैंने उस चीज को अच्छे से समझा हूं। यहाँ पर देखिए मेरे वाई टी स्टूडियो एप्लीकेशन में ये जो चीज आपको दिखाई दे रहा है ना, इसी चीज को समझ के, इसी रहस्य को समझ कर मैं अपने वीडियोस में मिलियन ऑफ व्यूज ला पाता हूं। अब यहाँ पर देखिए इस पर मैं पहले क्लिक कर देता हूं। अब इस पर क्लिक करने के बाद जो वीडियो आपका आप बनाए हो वो वीडियो आपका पूरा खुल जाता है यहाँ पर देखिए, ठीक है। और यहाँ पर देखिए चार चीज आपको मिलता है। पहला मिलता है इंट्रो, यहाँ पर देखिए इंट्रो ये रहा, और ये टॉप मोमेंट, स्पाइक और ये डीप, ठीक है। अब मेरे वीडियोस में ये चारों पार्ट है। तो यहाँ पर देखिए पहला पार्ट इंट्रो पार्ट। अब मैं चेक करता हूं थोड़ा सा इंट्रो पर जैसे क्लिक करेंगे ना, यहाँ पर देखिए इंट्रो पर जैसे क्लिक कर देंगे तो आपका वीडियोस का इंट्रो जो है, इंट्रो लोग कितना वॉच कर रहा है। इंट्रो क्या होता है हमारे वीडियो के स्टार्टिंग पॉइंट। अब स्टार्टिंग पॉइंट देखिए यहां से यहां तक मेरा वॉच कर रहा है लोग। अब इंट्रो पार्ट जितना ज्यादा लंबा होगा उतना आपके वीडियो के लिए बेस्ट होगा। अगर मान लीजिए आपका इंट्रो पार्ट मेरा जो कि यहां से यहां तक है, लेकिन आपके साथ यहीं तक है, तो आखिर आप कुछ तो गलती कर रहे हो ना। आप अपने वीडियोस में लोगों को हो सकता है कि कुछ मतलब शुरू में कुछ जैसे कि अच्छा चीज बोलना चाहिए, लोगों को एंगेज करके रखना है, तो वो चीज आप में नहीं है, आप में कुछ कमी है। तो अगर मेरे से अगर वो नहीं हो रहा है ना, तो उस चीज को समझो, सीखो। यूट्यूब पर बहुत सारे वीडियो पड़ा है, सीखो। तो आपको देखिए पहला इंट्रो का जो पार्ट है ना, ज्यादा से ज्यादा लोग आपको इंट्रो को देखना चाहिए। इंट्रो का मतलब क्या है, लोग आ रहा है, ज्यादा से ज्यादा लोग सुन रहा है। अगर इंट्रो का पार्ट देखिए मेरा यहां से यहां तक है, ठीक है, इंट्रो पार्ट ये हो गया। और वीडियो वायरल होने के लिए चारों चीज होना चाहिए आपके वीडियोस में, तब जाके आपका वीडियो वायरल होता है। अब यहां पर देखिए दूसरा, अगर मैं यहां पर देखिए थोड़ा सा स्क्रॉल करके अगर क्लिक करता हूं, यहां पर देखिए मैं क्या करता हूं टॉप मोमेंट पर। अब मेरे वीडियोस का टॉप मोमेंट क्या है, यहां पर देखिए, तो यहां पर देखिए मेरे वीडियोस का टॉप मोमेंट यहां से देखिए, यहां से लेकर यहां तक का जो पार्ट है वो टॉप मोमेंट। अब ये टॉप मोमेंट क्यों है पता है? क्योंकि लोग जब मेरे वीडियोस को यहां से यहां तक देखते देखते आता है ना, कहीं बीच में स्किप भी करता है। यहां पर देखिए थोड़ा सा बढ़ा दिया, फिर से थोड़ा सा बढ़ा दिया, लेकिन ये वाला जो पार्ट है ऐसा पार्ट है यहां पर कोई स्किप नहीं करता, यहां से यहां तक कोई स्किप नहीं करता है, यहां तक कि कोई इस, इस पार्ट को दोबारा देख लेता है। तो ये हो गया टॉप मोमेंट। और अगर आपको वीडियो वायरल करना है ना, टॉप मोमेंट चाहिए, यहाँ पर देखिए ग्राफ मेरा ऊपर गया है इस प्रकार से, तो ये टॉप मोमेंट का मतलब क्या है। अब यहाँ पर देखिए ये टॉप मोमेंट से आपको क्या सीखना चाहिए, अपने वीडियोस को इस जगह पर प्ले करो और देखो उस टाइम आप कैसे लोगों को समझाए हो, क्या बोले हो, किस तरह से लोगों को समझाया, आपका तरीका क्या है, और उसी तरीके को आप पूरा वीडियोस में यूज करो। अब मान लीजिए अगर इस जगह पर मैं जिस प्रकार से समझाया हूं, जो कि सब कोई पूरा वॉच कर रहा है, अगर इस प्रकार से मैं अपने पूरे वीडियोस में समझाऊंगा तो हो सकता है लोग मेरे पूरे वीडियोस में रुके। तो वो चीज आपको सीखना चाहिए। तो ये हो गया दूसरा। और ये चाहिए टॉप मोमेंट चाहिए अगर आप अपने वीडियोस को वायरल करना चाहते हो, क्योंकि टॉप मोमेंट रहेगा, लोग ज्यादा पसंद करेंगे तब तो चलेगा वीडियो। और यहां पर देखिए यूट्यूब, पता है अभी यूट्यूब आपके वीडियोस को वायरल करता है, पूरा ये निर्भर करता है आपके वॉच टाइम पर, ऑडियंस रिटेंशन पर। और उसके बाद देखिए स्पाइक, ये तो जरूरी है भाई, अगर आप चाहते हो आपका वीडियोस पर मिलियन ऑफ व्यूज आए तो ये जरूरी है, बहुत जरूरी है। यहाँ पर देखिए स्पाइक वाला पार्ट, अब स्पाइक का मतलब है क्या, यहाँ पर देखिए अगर इस प्रकार से देखिए ये तो हो गया इंट्रो पार्ट, क्योंकि इंट्रो में सब कोई क्लिक करता है, बाकी बहुत लोग यहां से भाग जाता है। और उसके बाद देखिए ये मेरा ऐसा पार्ट है इसको लोग दो बार, तीन बार, चार बार करके देखता है। यहां से यहां तक आया, हो सकता है एक बार में वो अच्छे से समझ नहीं पाया या फिर भूल गया देखना, स्किप कर दिया, तो दोबारा फिर से रिवर्स करता है, यहाँ का पार्ट दोबारा देखता है लोग। यहाँ का जो पार्ट है ना, यहाँ पर देखिए ये वाला पार्ट, मैं अगर आपको वीडियो को थोड़ा सा स्क्रॉल करके दिखा दूं यहाँ पर, तो यहाँ पर देखिए ये वाला जो पार्ट है मेरे वीडियोस को दोबारा देखता है, क्योंकि इस चीज को लोग देखिए क्या वीडियो देखते तो भूल जाता कि इस पर टिकअप किस पर किया, तो लोग इस चीज को जानने के लिए यहाँ पर दोबारा इस प्रकार से देखिए, यहाँ पर दोबारा यहाँ पर फिर से क्लिक करके देखता है। तो स्पाइक आपके वीडियोस में देखिए, मेरे वीडियोस में यहाँ पर एक स्पाइक है, तो यहाँ पर देखिए आपके वीडियोस में हो सकता है कि यहाँ पर एक है, यहाँ पर एक है, यहाँ पर एक है, यहाँ पर एक है। जितना ज्यादा स्पाइक रहेगा उतना चांस होगा आपका वीडियो तेजी से वायरल होगा, उतना ज्यादा व्यूज आएगा। तो जितना स्पाइक रहेगा उतना ऑडियंस और ज्यादा आपके वीडियोस में रुकेगा, तो स्पाइक भी जरूरी है आपके वीडियोस में। अब सो यहाँ पर देखिए चौथा, ये हो गया डीप, और ये डीप नहीं चाहिए आपके वीडियोस में। मैंने आपको बताया चार चीज चाहिए, लेकिन ये डीप वाला चीज आपके वीडियोस में नहीं होना चाहिए। मेरे इस वीडियोस में डीप रहने के कारण हो सकता है कि कुछ व्यूज आने के बाद इस पर व्यूज रुक जाएगा। तो यहाँ पर देखिए डीप वाला है क्या, जैसे आप डीप पर क्लिक करेंगे ना इस प्रकार से, तो थोड़ा सा स्क्रॉल करता हूं तो यहां पर देखो डीप का मतलब क्या है कि यहां पर देखिए व्यूज का ग्राफ डाउन जा रहा है। अब यहां पर देखिए ये डाउन जा रहा है ना, इसलिए यहां पर डीप हो गया। और आपके वीडियोस में इस प्रकार से जितना भी डीप रहेगा, बाकी देखिए डीप कहीं पर भी नहीं है, अचानक अगर डाउन जा रहा है यहां पर देखिए, तो ऐसा डीप आपके वीडियोस में जितना रहेगा आपके वीडियोस के लिए उतना नुकसान है। अब मेरे लेटेस्ट वीडियोस पर जिस पर व्यूज नहीं आया ना, उस पर ज्यादा से ज्यादा डीप होगा मेरा, ठीक है। हालांकि अभी बाईस घंटा हुआ है, चौबीस घंटे बाद ये डाटा मिलता है, ठीक है। तो मेरे वीडियोस जब उस वीडियोस पर ना और ज्यादा डीप होगा, और ये जो स्पाइक वाला मैंने आपको दिखाया, तो टॉप मोमेंट दिखाया, ये सब पार्ट होगा ही नहीं मेरे वीडियोस में, तो वीडियो कहां से चलेगा। तो वो गलती मैंने उस वीडियोस में किया हूं। अब मैं नेक्स्ट वीडियो जब बनाऊंगा तो वो गलती दोबारा नहीं करूंगा, क्योंकि मुझे उस वीडियो से आइडिया हो गया कि अगर वैसा वीडियो मैं दोबारा बनाऊंगा ना तो मेरा वीडियो नहीं चलेगा, नहीं चलेगा, ठीक है। तो इसलिए आप जब भी वीडियो बनाते हो तो इस चीज को ध्यान दो, अपने पुराने वीडियोस को चेक करो। जब भी अगर आप मान लीजिए डीप हो रहा है इस पार्ट में, तो इस पार्ट को देखो कि आखिर मैं उस टाइम क्या गलती कर रहा हूं, कैसा बोल रहा हूं जो कि लोग पसंद नहीं कर रहा है, तो वैसा बोलना बंद कर दो। अगर मान लीजिए कहीं पर स्पाइक है, आखिर टॉप मोमेंट है, तो यहां पर मैंने कैसा बोला हूं और कैसा लोगों को समझाया हूं जो लोगों को पसंद आ गया, तो इसी इसी तरफ समझाओ, आगे से इसी तरह से बताओ। अब मान लीजिए कहीं पर टॉप मोमेंट है, यहाँ पर देखिए स्पाइक है, तो इस जगह पर मैंने क्या ऐसा काम कर दिया हूं जो कि लोग बार बार देख रहा है, ऐसा बार बार करने का कोशिश करो अपने वीडियोस में। तो ये चार चीज को अगर आप ध्यान में रखकर अपने वीडियोस को बनाते हो ना, गारंटी आपके वीडियोस में मिलियन ऑफ व्यूज आएगा। और ऐसे करके सारे क्रिएटर अपने वीडियोस को वायरल करता है। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया, वीडियो को लाइक करके चैनल पर नए हो सब्सक्राइब कर देना।